Hello everyone, very very good evening. कैसे हो? होप करता हूँ आप सब लोग अच्छे ही होंगे। सो फ्रेंड्स, GkGS की स्पेशल क्लास में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज की इस क्लास में हम लोग सॉल्व करेंगे GkGS के टॉप 50 क्वेश्चन। इस क्लास में मैंने जितने भी क्वेश्चंस लिए हैं सारे के सारे सिलेक्टेड क्वेश्चंस लिए हैं, प्रीवियस क्वेश्चंस लिए हैं जो हर वर्ष B Ed entrance exam, Bihar DElEd entrance exam में पूछे जाते हैं। तो पूरी क्लास ध्यान से देखना, जितने भी क्वेश्चंस आपके करेक्ट हों कमेंट बॉक्स में अपना रियल स्कोर जरूर बताना। और ऐसी ही डेली क्लासेस देखने के लिए अभी कभी education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। यहाँ पे डेली क्लासेस का टाइमिंग आप सब लोग देख सकते हैं। डेली मॉर्निंग में GkGS की एंड करंट अफेयर की जो क्लासेस होती हैं नाइन ए एम पे क्लास होती है मॉर्निंग में, हिंदी की ढाई बजे होती है, सब्जेक्ट एबिलिटी एंड रीजनिंग की क्लासेस होंगी छः पैंतालीस पे। ये <clears throat> time कल से जो है फॉलो किया जाएगा। ओके, तो स्क्रीनशॉट लीजिए और कल से आप यही टाइम से क्लास देखिएगा। कुछ भी डाउट्स है तो यहाँ पे आप हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। चलिए, पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, क्षेत्रफल के अनुसार विश्व में भारत का स्थान है क्या? बताइए। क्षेत्रफल के अनुसार विश्व में भारत का स्थान है दसवां, पांचवां, दूसरा या सातवां? बहुत ही सरल प्रश्न है, सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। क्षेत्रफल के अनुसार विश्व में भारत का स्थान है सातवां। ठीक है, पहला किसका स्थान है? रूस का है, ये आपको याद रखना है। बट वर्ल्ड का ज़्यादा नहीं पूछा जाता है एग्जाम में, आपका जो है स्टेट लेवल का एंट्रेंस एग्जाम है तो यूपी जीके से भी क्वेश्चन पूछा जाता है। जैसे भारत में जितने भी राज्य हैं, अट्ठाईस राज्य हैं, तो क्षेत्रफल में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? कमेंट बॉक्स में बताइए, सभी लोग बताइए। चौथा है, ठीक है, और जनसंख्या में टॉप है यूपी, और आपका क्षेत्रफल में राजस्थान टॉप है, ठीक है ना, यूपी का आपका चौथा है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न है, सम्राट अशोक पर कलिंग युद्ध के प्रभाव को निम्न पर देखा जा सकता है, किस आलेख पर देखा जा सकता है? बताइए सब लोग। सभी को गुड इवनिंग भाई, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस करिए ताकि जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको मिलती रहे हमारे चैनल के माध्यम से। और भी वीडियोस और भी क्लासेस देखनी है तो आप प्लेलिस्ट में जाइए, सारी की सारी क्लासेस आपको वहाँ पे मिल जाएंगी। चलिए, तो समरोग सम्राट जो है अशोक पर कलिंग युद्ध के प्रभाव को निम्न पर देखा जा सकता है, तो इसे जो है चट्टान आलेख पर देखा जा सकता है। ठीक है, ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। निम्न में से जो है किसे कीट कहते हैं? बताइए, कीट किसे कहते हैं? यहाँ पे चींटी, खटमल, तिलचट्टा, ये सभी, तो कीट किसे कहते हैं बताइए सब लोग। कीट किसे कहते हैं? तो चींटी कीट के अंतर्गत आएगा, तिलचट्टा भी आएगा, खटमल भी आएगा, ये सभी आपके बिल्कुल सही हो जाएंगे जवाब, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। अवध यानी कि लखनऊ के अंतिम नवाब थे कौन? बताइए, अंतिम नवाब थे कौन बताइए। अवध जो है के अंतिम नवाब कौन थे? 54 का जवाब देने का प्रयास करेंगे, वाजिद अली शाह थे। ऑप्शन यहाँ पे बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। बुद्ध के उपदेशों का मुख्य संबंध निम्न में से था किससे? बुद्ध के उपदेशों का मुख्य संबंध निम्न में से किससे था?
सभी लोग जवाब देने का प्रयास करेंगे। बुद्ध के उपदेशों का मुख्य संबंध निम्न में से था किससे? तो ये था विचारों और चरित्र की शुद्धता से। ऑप्शन यहाँ पे आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे, भारत सरकार ने परिवार नियोजन कार्यक्रम को राष्ट्रीय स्तर पर निम्न वर्ष में अपनाया था कब? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, तो स्टार लगा के नोट कर लेना इस प्रश्न को। इसकी पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम ग्रुप से इसको जो है डाउनलोड कर पाएंगे क्लास खत्म होने के बाद, तो ज्वाइन कर लें। Telegram Channel का नाम है education with sahil, link video के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगी। चलिए बताइए सब लोग भाई, तो यहाँ पे भारत सरकार ने परिवार नियोजन कार्यक्रम को राष्ट्रीय स्तर पर निम्न वर्ष में अपनाया था। किस वर्ष में अपनाया गया था भाई? ये अपनाया गया था उन्नीस सौ बावन में। यहाँ पे ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। राज्यों में राष्ट्रपति शासन किसकी स्वीकृति से लागू किया जाता है? राज्यों में राष्ट्रपति शासन किसकी स्वीकृति से लागू किया जाता है? तो ये किया जाता है राष्ट्रपति के स्वीकृति से। ऑप्शन यहाँ पे आपका सी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। जम्मू कश्मीर के अलग संविधान की चर्चा किस अनुच्छेद में मिलती है? ये तीन सौ सत्तर में मिलती थी, जो कि अब नहीं है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने दिनों का होता है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे बच्चे इसमें जो है कंफ्यूज हो जाते हैं। बताइए सब लोग, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने दिनों का होता है? वर्ष इसमें होना चाहिए, तो वर्ष आपका होता है कितने वर्ष का होता है? छह वर्ष का होता है। ठीक है, नीला ग्रह किसे कहा जाता है? बच्चों वाला प्रश्न है, बताइए। पृथ्वी को, शनि को, बृहस्पति को या शुक्र को? तो नीला ग्रह ये कहा जाता है पृथ्वी को। ओके, यहाँ पे ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न, भोर का तारा किसे कहा जाता है? शुक्र को कहा जाता है। अगला प्रश्न है, एशियाई खेलों का आयोजन पहली बार कब और कहाँ किया गया था? ये आपको बताना है। बताएंगे सब लोग, एशियाई खेलों का आयोजन पहली बार कब और कहाँ किया गया था? तो ये किया गया था कब? उन्नीस सौ इक्यावन में। कहाँ किया गया था? दिल्ली में किया गया था। ऑप्शन यहाँ पे आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो फहान चीनी यात्री था, ये किसके शासनकाल में भारत आया था, ये आपको बताना है। हर्षवर्धन के शासनकाल में, चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में, या महमूद गजनवी के शासनकाल में, या चंद्रगुप्त प्रथम के शासनकाल में? तो चीनी यात्री फहान किसके शासनकाल में भारत आया था? ये आया था चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में। ऑप्शन यहाँ पे बी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। सिखों के नौवें गुरु तेग बहादुर की हत्या किसने करवा दी थी? बताइए सब लोग। सिखों के नौवें गुरु जो है तेग बहादुर की हत्या किसने करवाई थी? औरंगजेब ने करवाई थी। ऑप्शन यहाँ पे आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सविनय अवज्ञा आंदोलन किस समझौता के बाद बंद हुआ था?
चौंसठ का जवाब दीजिए, सविनय अवज्ञा आंदोलन किस समझौता के बाद बंद हुआ था? गांधी इरविन समझौता के बाद बंद हुआ था। ऑप्शन यहाँ पे आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। ये अगला प्रश्न है, महात्मा गांधी द्वारा भारत छोड़ो आंदोलन कब किया गया था? भारत छोड़ो आंदोलन कब किया गया था बताइए सब लोग। तो भारत छोड़ो आंदोलन कब किया गया था? ये किया गया था आपका जो है 1942 में। पैंसठ का यहाँ पे आपका बी वाला बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। मुद्रा के रूप में अभिव्यक्त किसी वस्तु का मूल्य कहलाता है क्या? मुद्रा के रूप में अभिव्यक्त किसी वस्तु का मूल्य कहलाता है क्या? वो कहलाता है कीमत। क्या कहलाता है? कीमत कहलाता है। ऑप्शन यहाँ पे आपका ए वाला बिल्कुल करेक्ट होगा। अगला प्रश्न है, भारत में योजना आयोग किस वर्ष में स्थापित हुआ था? भारत में योजना आयोग किस वर्ष में स्थापित हुआ था? ये हुआ था 1950 में। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारतीय रिजर्व बैंक का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? आरबीआई के राष्ट्रीयकरण बताना है, बिल्कुल सरल प्रश्न है। तो आरबीआई के राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास में हुआ था, स्थापना इसकी हुई थी 1935 में, ठीक है, 1 अप्रैल 1935। इसका पूछे मंथ तो 1 जनवरी। संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था भाई? संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था? तो संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, स्थायी अध्यक्ष थे। अस्थायी पूछे तो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा हो जाएंगे। अगला प्रश्न है, हमारे संविधान की व्याख्या के लिए अंतिम प्राधिकारी कौन है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, संसद या उच्चतम न्यायालय? तो वो है उच्चतम न्यायालय यानी कि supreme court. Option D correct हो जाएगा। समाज की तुलना में राज्य क्रियाशीलता की परिधि है क्या? समाज की तुलना में राज्य क्रियाशीलता की परिधि है अधिक व्यापक हो जाएगा। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सती प्रथा को समाप्त करने वाला गवर्नर जनरल कौन था? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए, नोट कर लेना। सती प्रथा को समाप्त करने वाला गवर्नर जनरल कौन था? बताइए सब लोग, सती प्रथा को समाप्त करने वाला गवर्नर जनरल कौन था? तो वो था भाई William Bentinck. Option C correct हो जाएगा। अगला प्रश्न है, मेवाड़ के राजघराने से संबंधित प्रसिद्ध भक्ति संत संत थी कौन? चैतन्य, मीराबाई, अंडाल या रामाबाई? मीराबाई ऑप्शन हो जाएगा, सी आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। औद्योगिक एल्कोहल के निर्माण के लिए प्रयुक्त उत्पाद है कौन सा? औद्योगिक एल्कोहल के निर्माण के लिए प्रयुक्त उत्पाद है कौन सा? तो वो आपका है सीरा। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पे, गुवाहाटी किस नदी के किनारे स्थित है? गुवाहाटी किस नदी के किनारे स्थित है?
ये स्थित है ब्रह्मपुत्र नदी के किनारे। ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। वित्त आयोग का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? वित्त आयोग का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? पाँच वर्ष का होता है। ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। महत्वपूर्ण विधान पर जनता की राय जानने के लिए कौन सी विधि अपनाई जाती है? बताइए कौन सी विधि अपनाई जाती है? तो जनमत संग्रह विधि अपनाई जाती है। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पे है, संविधान में मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे किस संशोधन द्वारा? अठहत्तर का जवाब दीजिए सब लोग। संविधान में मौलिक कर्तव्य जोड़े गए थे कब? ये बयालीसवें संविधान संशोधन के द्वारा जोड़ा गया था संविधान में मौलिक कर्तव्य। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। सेल्यूकस निकेटर पराजित किया गया था किसके द्वारा? बताइए। सेल्यूकस निकेटर पराजित किया गया था किसके द्वारा? तो ये जो है चंद्रगुप्त मौर्य के द्वारा पराजित किया गया था। ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता थी क्या? सिंधु घाटी सभ्यता की प्रमुख विशेषता थी क्या? तो नगर सभ्यता या तो नगरी सभ्यता बोल सकते हो। ऑप्शन यहाँ पे ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सिकंदर की मृत्यु के बाद उसके साम्राज्य का पूर्वी भाग किसके अधीन चला गया था? किसके अधीन चला गया था बताइए सब लोग। सिकंदर की मृत्यु के बाद उसके साम्राज्य का पूर्वी भाग किसके अधीन चला गया था? सेल्यूकस निकेटर के अधीन में चला गया था। ऑप्शन यहाँ पे ए आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, थार एक्सप्रेस कहाँ जाती है? Very very most important question आपके एग्जाम के लिए। थार एक्सप्रेस कहाँ जाती है बताइए सब लोग। तो थार एक्सप्रेस जो चलती है ये भारत और पाकिस्तान के बीच चलती है, ठीक है। समझौता एक्सप्रेस भारत और किस देश के बीच चलती है ये आपको बताना है कमेंट बॉक्स में। और मैत्री एक्सप्रेस एक और है, मैत्री एक्सप्रेस ये किन दो देशों के बीच चलती है ये आप बताइए। समझौता और मैत्री कमेंट बॉक्स में छापिए, नहीं पता है तो गूगल करके बताइए, बट बताइएगा जरूर। ऐसा करने से क्या होगा, ये क्वेश्चन जो है पूछा तो बहुत जाता है, रट जाएगा लाइफ टाइम के लिए, ये मेरी गारंटी है। कंचनजंगा स्थित कहाँ? नेपाल में, पश्चिम बंगाल में, सिक्किम या हिमाचल प्रदेश में? बताइए कंचनजंगा स्थित कहाँ? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टेटिक जीके का। तो कंचनजंगा जो स्थित है ये आपका जो है सिक्किम में है। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। देशों के निम्नलिखित समूहों में से किसके साथ अरुणाचल प्रदेश की साझी जो है सीमाएं हैं? बताइए अरुणाचल प्रदेश की साझी सीमाएं हैं तो वो आपके हो जाएंगे भूटान, चीन और म्यांमार। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। प्रशासन के अधिशासी नियंत्रण का सबसे ज्यादा प्रभावी उपाय क्या है? प्रशासन के अधिशासी नियंत्रण का सबसे ज्यादा प्रभावी उपाय क्या है? तो वो आपका है उच्च अधिकारियों की नियुक्ति और निष्कासन। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। कानून के नियम का अतिक्रमण अधिकतर कहाँ से होता है? बताइए कानून के नियम का अतिक्रमण अधिकतर कहाँ से होता है?
तो ये जांच और संतुलन की कमी से होता है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, बीएसई सेंसेक्स कितने स्टॉकों पर आधारित होता है? बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज कितने स्टॉकों पर आधारित होता है? ये होता है तीस स्टॉकों पर। ऑप्शन सी करेक्ट हो जाएगा। सरकार द्वारा अपने देश में एकत्रित निधि को क्या कहते हैं? सरकार द्वारा अपने देश में एकत्रित निधि को क्या कहते हैं? घरेलू बजट स्रोत कहते हैं। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। उस मुगल शहजादे का नाम बताइए जिसने भगवत गीता का जो है फारसी में अनुवाद किया था। बताइए सब लोग, उस मुगल शहजादे का नाम बताइए जिसने भगवत गीता का फारसी में अनुवाद किया था। तो वो था दारा शिकोह। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। बुद्ध ने अपना जो है पहला प्रवचन कहाँ पर दिया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यानी कि गौतम बुद्ध जी अपना पहला उपदेश कहाँ पे दिए थे? ये दिए थे सारनाथ में। कहाँ दिए थे? सारनाथ में, ठीक है। और बोध गया में इनको जो है ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अगला प्रश्न है, तीर्थयात्रियों का राजकुमार किसे माना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फटाफट कमेंट बॉक्स में जवाब देंगे। तीर्थयात्रियों का राजकुमार किसे माना जाता है? वेन सॉन्ग को माना जाता है। ऑप्शन यहाँ पे बी करेक्ट हो जाएगा। अलीगढ़ आंदोलन का संस्थापक कौन था? तो अलीगढ़ आंदोलन का संस्थापक कौन था भाई? सर सैयद अहमद खान था। ऑप्शन यहाँ पे सी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, सामाजिक संविदा सिद्धांत किससे संबंधित है? सामाजिक संविदा सिद्धांत किससे संबंधित है? ये संबंधित है किससे संबंधित बताइए? राज्य की उत्पत्ति से संबंधित है, ठीक है, सामाजिक संविदा सिद्धांत। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, एक विचार के रूप में अहिंसा और महात्मा गांधी द्वारा उसका व्यवहार मूलतः किस भारतीय सिद्धांत की उपज है? 94 का जवाब दीजिए। किस भारतीय सिद्धांत की जो है उपज है? ये है अहिंसा की। ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। द्विस्वाम्य की अवधारणा किसने आरंभ की थी? द्विस्वाम्य की अवधारणा किसने आरंभ की थी? कॉर्नॉट ने आरंभ की थी। ऑप्शन यहाँ पे डी करेक्ट हो जाएगा। सरदार सरोवर बांध किस नदी पर है? सरदार सरोवर बांध किस नदी पर है? ये है नर्मदा नदी पर। ऑप्शन यहाँ पे ए करेक्ट हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत में बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? बताइए, बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? उन्नीस सौ उनहत्तर में किया गया था, ठीक है। आरबीआई के पूछे तो उन्नीस सौ उनचास। हमारे राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में स्थित धर्म चक्र का रंग क्या है?
हमारे राष्ट्रीय ध्वज के मध्य में स्थित धर्मचक्र रंग क्या है? गहरा नीला है। ठीक है, अगला प्रश्न, कौन सा नगर सर्वाधिक रेलवे मंडलों के साथ जुड़ा हुआ है? वो कौन सा है नगर? वो आपका है मुंबई। ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित अंतर्राष्ट्रीय टेनिस प्रतियोगिताओं में कौन सी प्रतिवर्ष एक ही स्थान पर आयोजित नहीं होती है? तो वो है डेविस कप। एक ही स्थान पर यह आयोजित नहीं होती है, अलग अलग स्थानों पर ये जो है आयोजित किया जाता है। ठीक है, सो फ्रेंड्स ये थी आज की जो है जीके जीएस की क्लास। कैसी रही क्लास कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक ज़रूर देना। ऐसी ही डेली क्लासेस देखने के लिए अभी अभी education with Sahil YouTube channel को सब्सक्राइब करें ताकि जो भी अपडेट आए वो अपडेट आपको सबसे पहले हमारे चैनल के माध्यम से मिल सके। कुछ भी डाउट्स हैं कमेंट बॉक्स में डाउट क्लियर कर सकते हैं। मिलते हैं अगली क्लास पे। Thank you so much, bye bye, take care.